जब मुकस्मीर के विधानसवा चुनाओ रस्तदारी में राजनेतिक जंग दिखेगी रजोरी जिले की दो सीटों में एक पर चाचा को बतीजा तो दूसरी पर मामा को भांजा टकर देंगे बुद्दल विधानसवा चुत्र में भाजपा के चौधरी जुल्फिकार अली को टिकट दिया इसी सीट पर नेशनल कॉन्फरेंस की टिकट पर जुल्फिकार के भांजे जावेद इकबाल चौधरी चुनाओवी मैदान में है कालकोड विधानसवा छेतर में भाजपा ने ठाकूर अड़ी सिंग को मैदान में उतारा है तो इनके भतीजे ठाकूर यशुवर्धन सिंग नेशनल कॉन्फिरंस की टिकट से चुनाओ लड़ रहे हैं बुद्दल से भाजपा प्रत्यासी चौधरी जुल्फिकार अले नेशनल कॉन्फिरंस पीडिपी पर जमु कश्मीर को लूटने के आरोप लगा रहे हैं उनका कहना है कि दोनों पार्टिया यहां वोट बैंक की राजनीती का लोगों के साथ चल कर रही है वहीं नेशनल कॉन्फिरंस से जुल्फिकार के भाज़ित जावेद इकबाल चौधरी भाजपा पर धर्म की राजनीती करने के आरोप लगा रहे हैं उनका कहना है कि भाजपा लोगों को आपस में लड़ा कर और विकास के जूटे दावे कर वोट मांग रही है उदर काला कोट सीट से भाजपा के चाचा ठाकूर रडधीर सीन सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास के नारे के साथ मद्दाताओं को लुभा रहे हैं नेशनल कॉन्फिरंस उनके भतीजे ठाकूर यश्वर्धन सिंग अनुछे 370 वापस लाने जम्मु कस्मीर को फिर राज्य का धर्चा दिलाने और अन्यवादों के साथ वोट मांग रहे हैं दोनों सीटों पर अपनों को ही चुनाववे मैदान में अमने सामने होने से मुकाबले दिल्चस्प हो गए है इन दोनों मुकाबलों में कौन मद्दाताओं को लुभा कर बाजी मारेगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा काला कोट से पूर विधायक ठाकूर रसपाल सिंग जीवित थे तो उनके बेटे ठाकूर यश्वरदन सिंग और उनके भाई ठाकूर रधीर सिंग मिलकर नेशनल कॉन्फरेंस के लिए वोट मांगते रहे हैं अब सियासत में चाचा भतीजा विरोधी बन गए हैं ऐसा ही बुद्धल और काला कोट सीथ पर देखने को मिल रहा है उदर विदानसवा चुनाओ के पहले चुनाओ के पहले चुरण में मदान के लिये नामंकन परक्रिया पूरी हो गई है अब चुनाओी रैली और जनसभाओ का दौर शुरू हो गया है बनादे की पहले चुरण में चिनाव वाली यानी डोडा किस्तवाड जेले किछा विदानसवा सीटों पर इस बार सबकी नजरे रहेंगी इन सीटों पर चार मुख्य राजनेतिक दलों के भी सीधा मुकाबला होगा जिसमें भाजपा, कॉंग्रेस, पीडीपी और नेशनल कॉंफरेंच सामिल है पहले चुरण के चुनाओं में 23,27 लाग से अधिक मद्दाता वोट डालेंगे जिनमें 11,00,000 से ज़्यादा पूरुस मद्दाता और 11,00,000 से अधिक महिला मद्दाता है साथ ही साथ थर्ड जेंडर वोटर्स है वहीं जम्मु कस्मीर में नेशनल कॉंफरेंच और कॉंग्रेस का गड़ बंदन है 90 सीटो में से नेशनल कॉंफरेंच 59 और कॉंग्रेस 32 सीटो पर चुनाओं लड़े है 5 सीटो पर फ्रेंडली फाइट होगी दो सीटे CPI M और पैंथर पार्टी को मिली है बता दे कि केंद्र शाषित प्रदीश जम्मु कस्मीर में अगले महीने विधानसभा के चुनाओं होने है राज्य की 90 विधानसभा सीटो के लिए 3 चरण में वोट डाले जाएंगे 18 सितंबर 25 सितंबर और 1 अक्टूबर को जनता वोट डालेगी तो यह 4 अक्टूबर को चुनाओं के नतीजे घोसित किये जाएंगे अब सरकार बनाने के लिए बहुमत का आकड़ा 46 है ऐसे में देखना दल्चस होगा कि पार्टी के इन समी करणड़ पर किस तरीके से गेम आगे बढ़ता है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें